बोर्ड परीक्षा में एग्जामिनर हमारी कॉपी में क्या देखकर देते हैं फुल नंबर। जी हां दोस्तों, काफी ज्यादा यह इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप सभी के माइंड में यह जो टॉपिक है काफी ज्यादा रहता है और काफी ज्यादा कमेंट भी आते हैं। तो इसी के ऊपर दोस्तों यह वीडियो होने वाला है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, छोटा सा वीडियो होने वाला है। मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि जो है एग्जामिनर जो होते हैं, जो आपकी कॉपियां चेक करते हैं, वह आपको क्या देखकर कॉपी में सबसे पहले आपके जो है क्या देखा जाता है। क्योंकि देखिए, अगर आप जो है पूरा का पूरा उत्तर लिखते हैं, अच्छे तरीके से लिखते हैं, लेकिन वहां पर कुछ ऐसी मिस्टेक भी होती हैं जो कि एग्जामिनर जो है वहां पर पकड़ लेते हैं। तो वही चीजें मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन कौन सी वो गलतियां हैं जो कि आपको कॉपी में बिल्कुल नहीं करनी है। तो यहां पर आपको अगर board exam देना है, ठीक है, तो आप लोग इस वीडियो को थोड़ा सा लास्ट तक देखिएगा। देखिए यहां पर हमने लिखा कि बोर्ड परीक्षा की कॉपी में क्या देखकर जो एग्जामिनर देंगे आपको फुल नंबर, यानी कि पूरे पूरे अंक, ठीक है। तो आपको यह मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी। और हमारे पास ये एक कॉपी है, देखिए मैं आपको इसमें भी बताऊंगा कि आपको जो कि मेन पृष्ठ भी काफी ज्यादा मायने रखता है। अगर आप मेन पृष्ठ में भी गलतियां करते हैं तो इससे भी आपकी कॉपी में बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो यहां पर आपको इफेक्ट नहीं डालना बिल्कुल भी। देखिए जो आपकी कॉपी होती है, अगर मेन पृष्ठ में आप लोग जो है यहां पर देखिए हमारा नंबर 1 पहले सबसे पहले समझते हैं एक एक करके। पहला नंबर है कि कॉपी का जो मुख्य पृष्ठ है उसको आपको बहुत ही सुंदर और स्वच्छ तरीके से भरना है। यानी दोस्तों अगर आप उसमें जरा भी क्रॉस या काट पीट यहां पर करते हैं, जैसे अब कई बच्चे क्या करते हैं, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं एग्जांपल के तौर पर। जैसे कई बच्चे करते क्या है, यहां पर जो है रोल नंबर लिख दिए और यहां पर शब्दों में रोल नंबर लिखना ही नहीं आता। अब देखिए ऐसे भी बच्चे होते हैं कि यहाँ पर कई सारे आप समझ सकते हैं। बाकी देखिए इस प्रकार की मिस्टेक आप करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर विषय लिख दिया और यहाँ पर देखिए कई बच्चे क्या करते हैं, जो आपका प्रश्न पत्र का यहाँ पर जैसे हमारे पास एक प्रश्न पत्र है, इसमें आपका जो पेपर का कोड होता है, अगर आप इसको नहीं डालते तो यार एग्जामिनर जो होते हैं वह ये नहीं समझ पाते कि आपकी कॉपी जो है किस प्रश्न पत्र से लिखी गई है। अब वो जब ये नहीं समझ पाएंगे, आप उनको भ्रमित कर दिए, इसका मतलब तो मतलब वहीं से जो है उस कॉपी से उनका माइंड जो है खराब हो जाता है। अब जब यहाँ पर कई बच्चे जो छोटी छोटी गलतियां करते हैं और फिर उसमें काट पीट करके दोबारा सही करते हैं, तो मतलब ऐसा देखकर उनका ये इंप्रेशन होता है कि यार इस बच्चे में कुछ भी खास नहीं है, और वहीं से जो है आपकी कॉपी चाहे अंदर कितनी भी अच्छे तरीके से लिखी गई हो, बट वो जो है कॉपी एकदम समझ लीजिए खराब इंप्रेशन में जाती है। तो समझ लीजिए उसका जो है अगर उनकी नजर में इंप्रेशन जैसे डाउन हुआ तो आपकी कॉपी में यार अंक कहां से अच्छे मिलेंगे। तो मतलब मेन पृष्ठ बहुत ही ध्यानपूर्वक भरिए, बहुत सुंदर तरीके से अच्छी राइटिंग में भरना। इसके बाद दूसरा आपको मैं बताता हूं, किसी भी प्रश्न का उत्तर आपको अच्छे तरीके से लिखना है और भ्रमित करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करना। ये पॉइंट मेन है, इसको समझिए थोड़ा सा। क्या होता है, कई सारे बच्चे करते क्या, जैसे आपका कोई क्वेश्चन है, मान लीजिए यहां पर एग्जांपल के तौर पर हमारा एक क्वेश्चन है, ठीक है, यहां पर मान लीजिए आपका ये क्वेश्चन स्टार्ट होता है, ठीक है। अब कई बच्चे क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन को एक बार शुरुआत में कर देते हैं और मतलब होते हैं कुछ ऐसे महानुभाव जो कि मतलब पहले करेंगे कॉपी के मतलब शुरुआत में, उसके बाद क्या करते हैं, अगर उन्हें दूसरा क्वेश्चन नहीं आता है तो लास्ट में भी ऐसा करते हैं कि कॉपी को फुल करना है हमें और उसको कर देते हैं। और देखिए एग्जामिनर जो होते हैं वो आपकी कॉपी चेक करते हैं तो यार बेवकूफ नहीं होते, ठीक है, ये आप बिल्कुल भूल जाइए। तो मतलब वो बहुत ही ज्यादा जो है देखिए उनके पास भी थोड़ा सा समय रहता है कॉपी के लिए, उनको मतलब एक जो टाइम होता है वह निर्धारित करके दिया जाता है कि मतलब आपको एक दिन में इतनी कॉपियां चेक करनी है, अब उससे ज़्यादा तो आप उनको दी नहीं जाएंगे, तो वो भी मतलब एक अच्छे तरीके से जो है चेक करते हैं। तो यहाँ पर ये सारी मिस्टेक नहीं करना, उनको भ्रमित करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। अगर उन्होंने पकड़ लिया कि बच्चे ने जो हमें भ्रमित किया है या एक क्वेश्चन का आंसर डबल दिया है शुरू में और अंत में, या मतलब आप ऐसा कुछ करते हैं मिस्टेक, तो समझ लीजिए आपकी कॉपी का सत्यानाश होने वाला है। तो इसलिए बिल्कुल ज्यादा से ज्यादा आप उनको एकदम ऐसा कॉपी लिखें कि वो देखकर ही खुश हो जाएं। इसके बाद तीसरा पॉइंट है कि कॉपी के निचले हिस्से से आपको नया प्रश्न बिल्कुल शुरू नहीं करना। इसका क्या मतलब, जैसे हमारी ये कॉपी होती है, अब आप लोग यहाँ पर जैसे हम पेज को देखें, शुरुआत से लिखना आप स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन, ठीक है, उसके बाद आप लिखते चले जाते हैं, पहला क्वेश्चन आपका यहां से समाप्त हो जाता है इतने दूरी में, ठीक है। अब यहां से कॉपी में आपकी इतनी नीचे जगह बच जाती है, ठीक है। अब कई बच्चे क्या करते हैं, यहीं से दूसरा क्वेश्चन लिखना स्टार्ट कर देते हैं। तो ऐसी गलती आपको बिल्कुल नहीं करना। आप अगर इतनी जगह लास्ट में बच रही कॉपी में तो आप इसको छोड़ दीजिए, नेक्स्ट पेज आप जो है देखिए और दूसरे पेज में आपको जो है दूसरा क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देना है। ऐसी गलती आपको नहीं करना, ठीक है। तो यहां पर यह हो गया। चौथा पॉइंट है कि एक प्रश्न का उत्तर केवल एक बार ही देना है और पैसे रखने की कोशिश बिल्कुल नहीं करना। जी हां दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि यार पैसे रखने से नंबर मिलते हैं। जी हां दोस्तों मिलते हैं, लेकिन यार सभी जो है एक जैसा नहीं होते, ये भी आप ध्यान रखिए। क्योंकि दोस्तों हमारे एक जो है सर जी थे, यानी कि हमें जो हमारे गुरु थी, वो क्या करते थे, वो जो कॉपी चेक करने जाया करते थे, तो यार हमने उनसे बात करी थी, तो मतलब वो क्या बोलते हैं, ये कहते थे कि अगर कोई बच्चा कॉपी में पैसे रख रहा है या रुपया लगा रहा है, तो हम लोग देखिए रुपया तो यार सभी ले लेते हैं, ऐसा तो नहीं है कोई भी देखेगा तो यार ले लेता है, लेकिन हाँ नंबर सभी नहीं देते, ये आप भूल जाइए। वो क्या करते हैं, पैसे भी रख लेंगे और आपको नंबर भी नहीं देंगे। वो ये सोचते हैं, देखिए उन्होंने कहा था कि मतलब कि बच्चे जो है जो पैसे लगाते हैं वो क्या कर रहे हैं, अपने जो है मम्मी पापा के साथ जो है धोखा कर रहे हैं, मतलब उन्हें खुद पर भरोसा नहीं है, तो वो जिंदगी में करेंगे क्या। तो मतलब वो ऐसा सोच अगर जो व्यक्ति रखता है तो यार वो आपको नंबर नहीं देगा, तो ऐसे में आपके पैसे भी गए और आपके नंबर भी नहीं मिलेंगे। तो इसलिए ध्यानपूर्वक करना है आपको, अपनी मेहनत पर भरोसा करिए, बाकी आपको कोई भी चीजें मिस्टेक बिल्कुल नहीं करना और पैसे रखने की कोशिश बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि यार पैसे जो है मेहनत से आते हैं, इसलिए इन पर बिल्कुल आपको इन्वेस्ट नहीं करना, बेकार की चीजें होती हैं। तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा कोशिश करिए, क्योंकि देखिए इसमें ये तो निश्चित है नहीं कि आपको नंबर मिल ही जाएंगे, मिल भी सकते हैं और नहीं भी मिल सकते, और हो सकता है कि ज्यादा खराब इंप्रेशन भी हो सकता है, कई लोग होते हैं जैसे, तो यहां पर आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। और पैसा यार सब कुछ नहीं होता, तो इसलिए मेहनत पर भरोसा रखिए और ये मिस्टेक जो है चार गलतियां आपको बिल्कुल नहीं करना। तो उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पर ना तो सब्सक्राइब भी कर लेना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।